So yes, welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Steel Authority of India Limited SAIL Maharatna PSU company की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2022। यस, यहाँ पर फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया एलिजिबल है, फुल टाइम परमानेंट सरकारी नौकरी आपकी रहने वाली है। 158 इन टोटल वैकेंसी निकाली गई है। टेंशन मत लो, विदाउट गेट स्कोर सिलेक्शन होने वाला है क्योंकि इनके ओर से रिटन टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा और आपको नौकरी मिलने वाली है। सीटीसी प्रोवाइड कर रहे हैं 16 लाख पर एनम और यहाँ पर एक्सपीरियंस वालों के लिए और भी बढ़िया सीटीसी होगी। अगर आपके पास 7 साल का एक्सपीरियंस है तो उनके लिए भी अलग से वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। तो फ्रेशर की एक वैकेंसी है और एक है एक्सपीरियंस की वैकेंसी। बट देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। माना कि इंजीनियरिंग एंड डिप्लोमा वालों के लिए अपॉर्चुनिटी है, बट सारे ब्रांचेस अप्लाई नहीं कर सकते, सिर्फ स्पेसिफिक ब्रांचेस एलिजिबल है। जैसे बी बी टेक के अंदर इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल या केमिकल या इंस्ट्रूमेंटेशन या प्रोडक्शन या पावर प्लांट, वैसे ही डिप्लोमा के अंदर मैकेनिकल या मेटलर्जी या इलेक्ट्रिकल या इंस्ट्रूमेंटेशन या केमिकल या सिविल या सिरामिक या प्रोडक्शन। तो अगर आप फिट होते हो ये क्राइटेरियाज में इंटरेस्टेड हो तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुँच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। तो चलिए यार अब डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट आप देख सकते हो ये है ऑफिशियल पीडीएफ जो सिक्सटीन दिसंबर को पब्लिश की गई थी। आज मैं सेवनटीन दिसंबर को ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। एप्लीकेशन डेट ट्वेंटी दिसंबर से स्टार्ट होगा, इस चीज़ का भी नोट करते हुए चलना, ठीक है। तो सेल की तरफ से ये रिक्रूटमेंट आ रही है, जहां पर आप देख सकते हो पहली पोजीशन है executive assistant manager E one, छह वैकेंसी है जहां पर इंजीनियर्स अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है मैनेजर, जहां पर सात साल का एक्सपीरियंस चाहिए, इसलिए पे स्केल भी बढ़ गया, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और आगे लेकर चलता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो मेडिकल ऑफिसर जहाँ पर इंजीनियर्स का कोई काम नहीं है, कंसल्टेंट जहाँ पर इंजीनियर्स का कोई काम नहीं है, डिप्लोमा वाले ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग में अप्लाई कर सकते हैं। 73 वैकेंसी इन टोटल है, कैटेगरी वाइज यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन भी दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आप यहाँ पर देख सकते हो attendant cum technician trainee ITI वालों के लिए भी अपॉर्चुनिटी है। एंड यस, मुझे लगता है बॉयलर ऑपरेशन का भी यहाँ पर आपको समझ में आ ही चुका है दैट यहाँ पर भी 20 वैकेंसी है और यहाँ पर सर्टिफिकेशन भी चाहिए होता है। चलिए अब यहाँ पर आगे लेकर चलता हूँ, बात करते हैं इंपॉर्टेंट डिटेल्स पर जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एंड सर्टिफिकेशन या एक्सपीरियंसेस। सबसे पहले है assistant manager B O E E one आपका पोजीशन रहने वाला है, यहाँ पर छः वैकेंसी है, अपर एज लिमिट थर्टी ईयर्स कहा गया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अच्छा, बी बी टेक का किस में होना चाहिए, मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल या केमिकल या पावर प्लांट या प्रोडक्शन या instrumentation with aggregate sixty five percent marks, but अगर आप S C S T P W D हो तो फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स भी चल जाएगा। साथ ही साथ क्योंकि ये बी ओ ई की पोजीशन है तो boiler operation engineer certificate issued by central या स्टेट बॉयलर बोर्ड ये भी आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा अगर बात करें तो मैनेजर मैकेनिकल, अब जहाँ जहाँ मैनेजर है वहाँ पर सात साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है तो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो हमारे कम्युनिटी में इतना एक्सपीरियंस तो मुझे नहीं लगता है बहुत सारे स्टूडेंट के पास होगा, बट जिसके पास है वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हो सारा मैनेजर के यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। अच्छा, कुछ पोजीशन ऐसी है जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो जिसके अंदर पीजी मांगा गया है, तो पीजी अगर आपके पास है तो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है।
और इसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पर डिप्लोमा वालों के लिए भी अपॉर्चुनिटी है नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट, जहाँ पर आप अपर एज लिमिट में एक ऐसा पोजीशन है जैसे operator cum trainee boiler operation, जहाँ जहाँ बॉयलर है वहाँ पर बॉयलर की सर्टिफिकेट यहाँ पर नेसेसरी मांगी गई है। जहाँ पर बॉयलर नहीं है वहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जैसे operator cum technician trainee mechanical S three twenty vacancy, upper age limit twenty eight years, यहाँ पर आप देख सकते हो। सिर्फ मात्र अगर आपके पास डिप्लोमा है in mechanical engineering with minimum fifty percent marks चल जाएगा, बट अगर आप S C S T P W D या डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हो उस केस में चालीस परसेंट मार्क्स भी यहाँ पर चल जाएगा। ठीक वैसे ही यहाँ पर आप देख सकते हो that metallurgy वालों के लिए अपॉर्चुनिटी है, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए है, instrumentation, chemical, civil, diploma in ceramic, और फिर यहाँ पर आप देख सकते हो मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, केमिकल, पावर। ये ठीक है, इसमें वो क्या है बॉयलर वाली पोजीशन है तो बॉयलर अटेंडेंट सर्टिफिकेट भी चाहिए। ऐसे सेम वैकेंसी इंजीनियर्स वालों के लिए भी ऊपर थी तो उसके बारे में डिस्कशन किया हुआ है। ठीक, आईटीआई वालों के लिए भी यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पर डिटेल में बताया गया है। अब अगर आगे लेकर चलूँ, एज रिलैक्सेशन मिल जाता है फॉर the special categories, क्योंकि सरकारी कंपनी है तो सरकारी कामकाज यहाँ पर रहने वाला है। बात करते हैं सीजीपीए के बारे में, तो कन्वर्जन के बारे में सीजीपीए यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, चलिए इसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पर salary which is very important, emoluments, यहाँ पर क्योंकि ये परमानेंट नौकरी है तो बेसिक पे के साथ साथ आपको यहाँ पर बाकी अलाउंसेज भी मिल जाते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है, है ना, क्योंकि वो अलाउंसेस की वजह से ही आपकी सीटीसी बहुत बढ़ जाती है। तो यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड बेसिक पे, फिर सारा कुछ अलाउंसेस आप मिला लोगे तो यहाँ पर सिक्सटीन लाख पर एनम की सीटीसी बन जाती है। ये इनके ओर से प्रीवियस पीडीएफ में आपको याद होगा, मैंने एक प्रीवियस वीडियो भी बनाया था जब ये वाला पे स्केल था तो मैंने वहाँ पर डिटेल में सिक्सटीन लाख पर एनम उन्होंने पीडीएफ में मेंशन भी किया था कि सिक्सटीन लाख पर एनम भी है, तो हमको याद है, हमको पता है, इसलिए मैंने आपको सीटीसी बता दिया। ठीक है, और यहाँ पर अगर आप कंसल्टेंट या मैनेजर की पोजीशन पर जा रहे हो तो आपकी सीटीसी और बढ़ जाती है। इसके अलावा अगर बात करें डिप्लोमा वालों के लिए तो क्या रहेगा, यहाँ पर सारा कुछ बताया गया है, डिप्लोमा स्टूडेंट्स यहाँ पर पढ़ सकते हैं। पीडीएफ की लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। इंपॉर्टेंट है मोड ऑफ सिलेक्शन, तो मोड ऑफ सिलेक्शन के अंदर सीबीटी एग्जाम होगा फॉर द इंजीनियर्स, और अगर कम स्टूडेंट्स रहे तो सीधा का सीधा स्किल टेस्ट इंटरव्यू के माध्यम से भी काम खत्म किया जा सकता है, डिपेंड करता है स्टूडेंट्स कितने आ रहे हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो डिप्लोमा वालों के लिए कोई कोई रिटन टेस्ट ऐसा नहीं है या इंटरव्यू नहीं है, सीधा ट्रेड टेस्ट या स्किल टेस्ट होगा और बात खत्म हो जाएगी। ठीक है, और अगर बात करें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में तो यहाँ पर सीबीटी इज टू इंटरव्यू का एटी इज टू ट्वेंटी कहा गया है, बट वो डिपेंड करता है which ever is the scenario, जैसे वो कंडक्ट कर रहे हैं as per the number of students. ठीक, चलिए, बट उन्होंने क्लियर कर दिया अगर रिटन टेस्ट होगा तो उनको ज़्यादा वेटेज दिया जाएगा। अच्छा, इसके अलावा अगर बात करें फिजिकल स्टैंडर्ड जो सबसे इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे पोजीशंस के लिए फिजिकल स्टैंडर्ड ये होना चाहिए। वजन कम है, हाइट कम है तो आप यहाँ से एलिमिनेट हो सकते हो, इस चीज़ का नोट करते हुए चलना। ठीक है, और यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात करें तो बहुत दुखद है क्योंकि एप्लीकेशन फ़ीस जनरल वालों के लिए का क्या ही कहूँ मैं, इंजीनियर्स वालों के लिए इतनी ज़्यादा सात सौ रुपया यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस है और वही डिप्लोमा वालों के लिए थ्री हंड्रेड से फाइव हंड्रेड में है। वही अगर आप S C S T P W D ex serviceman हो तो बस प्रोसेसिंग फ़ीस आपको पे करनी है, बात खत्म। अच्छा, इसके अलावा अगर बात करें तो कैसे क्या अप्लाई करना है, वेबसाइट पर जा करके अप्लाई करना है। Process of submission of application form यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस दिया गया है, देख करके आप अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा कुछ ज़्यादा बातें नहीं है, मिनिमम एज आपकी एटीन ईयर्स होनी चाहिए। एंड यस, यहाँ पर आप देख सकते हो important dates, start of online application twenty December, कब तक चलेगा टेंथ जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। इसी के साथ ये वीडियो एंड करना चाहूँगा। I hope you enjoyed the video. Meet in the next video. Up till then take care, bye for now, see ya, bye.